Round ten El Clasico Madrid versus Barcelona godfather और राइवलिस। पिछले सीज़न में मैड्रिड ने बारसा को होम और अवे दोनों गेम में हराया था, लेकिन तब का सीन और अब का जो सीन है वो अलग है। तब जिदान था, अब कार्लो एंचेलोटी है। कार्लो एंचेलोटी के पास क्लासिको का एक्सपीरियंस है, उसने पाँच क्लासिको में एज अ कोच मैड्रिड को मैनेज किया है और तीन डिफीट और दो विक्ट्रीज ली है। और दूसरी ओर देखें तो कोमान, जिसने दो क्लासिको में दोनों ही बार डिफीट खाई है। जब पिछला क्लासिको हारा था बार्सिलोना, तब ये बंदा बोलता है कि आप तीन गोल खाकर हारे या फिर एक गोल खाकर हारे, हार तो हार होती है। अरे भाई, ह्यूमिलेशन भी कोई चीज़ होती है, कोई वर्ड होता है। अगर आप पाँच दो या फिर चार एक से हारोगे तो बारसा के बारसा में तबाही मच जाएगी। मैड्रिड की पॉसिबल लाइनअप की बात करें तो मैड्रिड के फ्रंट थ्री हो गए बेंजेमा, विनीसियस जूनियर और रोड्रिगो। रोड्रिगो स्टार्ट कर सकता है ओवर हैजार्ड, क्योंकि हैजार्ड जो इंजरी इंजरी से वापस आया है और इंजरी के बाद हैजार्ड की पहले गेम होगा, तो मुझे नहीं लगता कि हैजार्ड स्टार्ट करेगा ओवर रोड्रिगो। मिडफील्ड की बात करें तो मिडफील्ड में हो गए वालवर्दे, कासामीरो और मोद्रिच। वालवर्दे स्टार्ट कर सकता है ओवर क्रूज, क्योंकि जब वालवर्दे जब बारसा के सामने खेलता है तब वो अच्छा दिखता है और पिछले El Clasico में उसने गोल भी किया था। डिफेंस की बात करें तो डिफेंस में हो गए अल्बा और मिलिताओ और लेफ्ट बैक की पोजीशन पे स्टार्ट स्टार्ट कर सकता है मेंडी। राइट बैक की पोजीशन पे बात करें तो डैनी कार्वाहल इंजरी से वापस आया है तो वास्केस स्टार्ट कर सकता है over Dani Carvajal. Asensio in a midfield और विंगर के रोल में मुझे नहीं लगता वो स्टार्ट करेगा। मैड्रिड की फॉर्मेशन की बात करें तो मैड्रिड जब फोर थ्री थ्री फॉर्मेशन खेलता है तब अच्छी लगती है। जब आपके पास इतने अच्छे फॉरवर्ड है और उनका फॉर्म इतना अच्छा है तो मैड्रिड फोर थ्री थ्री फॉर्मेशन के साथ ही खेलेगी। Four three one two with central attacking midfielder Valverde मज़ा नहीं आता। बारसा के पॉसिबल लाइनअप की बात करें तो Memphis Depay centrally left wing पे अंसु फाती और राइट विंग पे सर्जिनो डेस्ट स्टार्ट कर सकता है। अगर बारसा के पास डिपाई, फाती, अगुएरो है तो साथ में खेलते देखना पसंद करूंगा मैच के स्टार्ट से ही, बट कौन कहाँ खेलेगा वही डाउट है। अंसु फाती विंग्स पे खेल लेता, डिपाई सेंट्रली या फिर विंग्स पे खेल लेता। अगर अगुएरो सेंट्रली खेलता है तो डिपाई की पोजीशन क्या होगी। मिडफील्ड की बात करें तो मिडफील्ड में बुस्केट्स, गावी और फ्रैंकी डियोंग स्टार्ट कर सकते हैं। फ्रैंकी डियोंग जब अटैकिंग रोल में होता तब अच्छा दिखता है और उसकी फिनिशिंग भी काफ़ी अच्छी है और वो बारसा को सूट भी करता है। Two holding mid two holding midfielder और तीन सेंट्रल अटैकिंग मिडफील्डर बारसा पे वर्क नहीं करता और three five two with two wing backs अच्छी लगती है बारसा, बट कोमान इस सीज़न में थ्री फाइव टू नहीं खिलाता। बारसा पॉसिबली फोर थ्री थ्री के साथ ही खेलेगी और बारसा के लिए ये टिपिकल फॉर्मेशन है।
डिफेंस की बात करें तो डिफेंस में स्टार्ट कर सकते हैं पीके और एरिक गार्सिया। फुल बैक्स की बात करें तो अगर अल्बा फिट है तो अल्बा लेफ्ट बैक स्टार्ट करेगा और अगर अल्बा फिट नहीं है तो Sergiño Dest as a left back की पोजीशन पर और मिंगेजा राइट बैक की पोजीशन पर खेलेगा। डेस्ट एज अ विंगर भी स्टार्ट कर सकता है, जैसे वेलेंसिया के सामने उसने स्टार्ट किया था और Mingueza as a right back की पोजीशन पे स्टार्ट कर सकता है। रोबोटो नहीं चाहिए बारसा के राइट बैक की पोजीशन पे, राइट बैक की पोजीशन पे सर्जियो रोबोटो बहुत ही बुरा है।